आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप लोग बिना ग्रीन स्क्रीन के वीडियो का बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो आइए जानते हैं और वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, क्योंकि छोटी-छोटी बात आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखते रहिए लास्ट तक पूरे वीडियो को।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मेरा कोई भी बैकग्राउंड नहीं है, सिर्फ एक दीवार, एक खंभा दिख रहा है ईंटे ईंटे का, और मैंने उसको ग्रीन स्क्रीन बना दिया है एक वेबसाइट के ज़रिए, जिसको गूगल में सर्च करना रहता है और सर्च करने के बाद में अपने वीडियो को उस पर अपलोड कर देंगे, वो खुद से आपकी बैकग्राउंड चेंज कर देगा। तो अगर ऐसा भी आप चाहते हैं तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ही देखना।
दोस्तों, वीडियो का बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ऑन करना है और वहां पर आपको सर्च करना है K A P cap wing, Kapwing dot com search कर देना है। सर्च कर जैसे ही आप अपने गूगल क्रोम में Kapwing dot com search करेंगे तो आपके सामने ऐसा प्लस का आइकन दिखाई देगा। अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम हो तो अपने आप अपनी जीमेल आईडी को लॉगिन कर सकते हैं, तब ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो आप कर लीजिएगा। और प्लस के आइकन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे। एक तो दिखाई देगा क्लिक टू अपलोडेड और दूसरा दिखाई देगा पेस्ट एन इमेज और वीडियो यूआरएल। ठीक है, अगर ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन वीडियो को बैकग्राउंड ऐसे रिमूव कर सकते हैं। अगर खुद की गैलरी से रिमूव करना है तो आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो मैं गैलरी से करना है तो क्लिक टू अपलोडेड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और डाउनलोड के ऑप्शन पर जाकर के गैलरी से अपनी वीडियो ले लेंगे। मैंने वीडियो सेलेक्ट कर ली है, वो जब इस पर अपलोड हो जाएगी तो आगे का प्रोसेस कैसे करना है वो मैं आपको एक एक पॉइंट बताता जाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और ध्यान से देखना। यहाँ पर कुछ नंबरिंग शुरू हो गई है जो कि अपलोड करने की प्रोसेस है, जो कि स्टार्ट है अपने आप से। उसके बाद मैं आपको वीडियो चला कर दिखाऊँगा कि मेरी वीडियो चलेगी और कैसे अपलोड हो गई है। अब इसको बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है। ठीक है, और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि इसी टाइप की वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। अब अपने वीडियो को मैं स्टार्ट करूंगा, आवाज़ धीमी कर दूंगा और उसके बाद में वीडियो आपको चला कर दिखाऊंगा कि मेरी वीडियो किस टाइप से चल रही है। इस पर अपलोड होने के बाद में एक एक स्टेप आपको बताता जाऊंगा, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, बड़े गौर से देखिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है एडिट बैकग्राउंड, तो एडिट बैकग्राउंड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
अब एडिट बैकग्राउंड का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर आप कितना साइज़ में अपने वीडियो को एडिट करना चाहते हैं, जितना साइज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहे हैं, अगर उसका बैकग्राउंड रिमूव कर रहे हैं तो इसी ऑप्शन पर सोलह नौ सोलह पॉइंट नौ पर आपको क्लिक रहने देना है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, नीचे डन का ऑप्शन दिया हुआ है तो इसको डन कर दीजिए। और यहाँ पर दिया हुआ है एडिट बैकग्राउंड, फिर से क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, ठीक है। आपको ये ऑप्शन देना देखना है कि एडिट वीडियो का ऑप्शन कहाँ पर है। यहाँ पर जब जैसे ही आप रहेंगे तो अपने वीडियो को पहले सेलेक्ट कर लेना है कि आपको कहाँ से कैसा करना है। पहले इसको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ये बने होने चाहिए, ठीक है। वीडियो पर एक बार क्लिक कर देंगे, इस टाइप से ये बना होना चाहिए। जैसे क्लिक करेंगे तो बन जाएगा। और एडिट के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे, एडिट, एनिमेट, इफ़ेक्ट्स और टीमिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। और यहाँ से जाकर अपने वीडियो को आप क्रॉप भी कर सकते हैं। और जो यहाँ पर माइनस प्लस दिया हुआ है, अपने वीडियो का स्पीड बढ़ा सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। और यहाँ से वॉल्यूम का ऑप्शन दिया हुआ है, वॉल्यूम भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, वीडियो को जूम भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, आप लोग कर सकते हैं, जो जो करना हो सभी ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ से आप फॉरवर्ड कर सकते हैं, बैकग्राउंड का ऑप्शन दिया हुआ है, फॉन्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, बैक होने का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर डुप्लीकेट का ऑप्शन दिया हुआ है कि आप कॉपी भी कर सकते हैं, डिलीट का ऑप्शन दिया हुआ है, डिलीट भी कर सकते हैं। तो आपको आना है नीचे और इफेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है ऊपर साइड, ठीक है। इफेक्ट के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। क्रोमा की, क्रोमा की कब यूज करना है, जब आपने green screen पर वीडियो बनाया हो पहले से ही। तो green screen को रिमूव करने के लिए क्रोमा की पर क्लिक करेंगे। अगर आपको वीडियो रिवर्स करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। और वीडियो का बैकग्राउंड चेंज करने के लिए रिमूव बैकग्राउंड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। हम रिमूव बैकग्राउंड पर क्लिक करके और नीचे डन का ऑप्शन दिया हुआ है तो क्लिक कर देंगे। डन करने के बाद में आपका वीडियो कुछ इस टाइप से आएगा। अब इसको सेटिंग करनी है, कितना अच्छे से आप सेटिंग कर सकते हैं तभी आपका वीडियो का बैकग्राउंड होगा उतना ही बेस्ट चेंज होगा। सबसे ज़रूरी होता है वीडियो का बैकग्राउंड सेटिंग करना। तो आपको फिर से जाना है एडिट के ऑप्शन पर।
एडिट के ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ पर ये वाला ऑप्शन दिया हुआ है, इसको कम ज़्यादा कर लेंगे। पहले हम एक साइड करके देखते हैं कि यहाँ साइड करेंगे तो कितना होता है, और फिर नीचे डन का ऑप्शन दिया हुआ तो क्लिक करेंगे। देखिए कुछ तो सही आया हुआ है, यहाँ का जो बैकग्राउंड था कुछ सेट हो चुका है। अब आपको करना क्या है, वीडियो को हम फिर से एक बार चला कर देखेंगे किस टाइप से चलेगा, आप देख सकते हैं। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप अपना वीडियो बनाएं तो हिले नहीं ज़्यादा, जैसे कि मैं बहुत ज़्यादा हिल चुका हूँ, इसलिए आप ज़्यादा हिले नहीं, तभी आपका उतना ही बेहतरीन वीडियो आएगा। सिर्फ आप हाथ चलाइए, सर और गर्दन कैमरा मत हिलाइए, ठीक है। फिर से आपको एडिट के ऑप्शन पर जाना है, फिर से इसको सेलेक्ट करना है। आप कितना ज़्यादा अच्छे से सेलेक्ट कर सकते हैं उतना अच्छा सेलेक्ट कीजिए। और दोस्तों फिर से डन के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, आप देख सकते हैं कि ऐसा कुछ हुआ है। अब होने के बाद में आपको करना क्या है, फिर से एडिट के ऑप्शन पर जाना है। एडिट के ऑप्शन पर जाने के बाद में यहाँ पर एडिट का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। दोबारा जो एडिट का ऑप्शन था उस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट से हटाकर। तो अब यहाँ पर आपको वॉल्यूम फास्ट कर लेना है। मैं इसका स्पीड बढ़ाऊंगा पहले वीडियो को, क्योंकि आपका वीडियो स्लो मोशन में चलने लगेगा जब एडिट वीडियो का बैकग्राउंड आप रिमूव करेंगे। तो आपको प्लस का आइकन पर क्लिक करना है, आपको वीडियो को फास्ट कर लेना है। मैंने का, इतना अपने मतलब भरे का फास्ट कर लिया है। अब जूम करना चाहते तो यहाँ से थोड़ा जूम कर सकते हैं, यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाना चाहते तो मैंने वॉल्यूम फुल कर दिया है। अब उसके बाद में फिर से इफ़ेक्ट के ऑप्शन पर जाएंगे और फिर से अपने वीडियो को चेक करेंगे कि कैसा क्या हुआ है आपके वीडियो में, और फिर से डन का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अपने वीडियो को देखेंगे कि पूरा आपका वीडियो जो है कैसा हो गया है, ठीक है। फिर से इसको स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि हमारा वीडियो अभी कंफर्म हुआ है या नहीं। फिर से एडिट के ऑप्शन पर जा कर के उसको फिर से कम ज़्यादा कर लेंगे। तो दोस्तों आपकी वीडियो क्वालिटी पर निर्भर करता है। और दूसरी बात है कि किसी-किसी मोबाइल में ये जो वेबसाइट है काम भी नहीं करता है, इस वजह से और ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर आपके मोबाइल में नहीं काम कर रहा तो आप दूसरे के मोबाइल से जा कर के एडिट कर सकते हैं। और आपको बता दूं कि जब आप अपने वीडियो को सेव करेंगे अगर आप अपने वीडियो पर तो आपको मेनू के ऑप्शन पर जाना पड़ेगा और वहाँ पर जा कर के आप यहाँ पर ऐसे देखेंगे कि आपका वीडियो सेव हो जाएगा। लेकिन सेव कैसे करना है वो मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ। तो यहाँ से आप लेयर का ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कुछ वीडियो पर लिखना है तो यहाँ से वीडियो पर लिख सकते हैं और भी इमेज लगाना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ से सब कुछ करने का ऑप्शन इस पर दिया जाता है आपको, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद में फ्रेंड्स अब आपको बैक होने के लिए यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप फिर से यहाँ पर पहुँच जाएंगे और एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको सही से एडिट करना है। अब आप कितना क्या करना चाहते हैं, इस पर कोई बटन लगाना चाहते हैं, टॉप करना चाहते हैं, लेफ्ट राइट करना चाहते हैं, रिमूव पैडिंग करना चाहते हैं, सभी ऑप्शन इस पर दिया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है। एक बार यहाँ पर चेक करना है कि आपकी वीडियो क्वालिटी क्या है। और दोस्तों सेव करने से पहले मैं आपको बता दूं कि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। और आपको वीडियो का सेव करना है वीडियो को, ठीक है, तो आपको एक्सपोर्ट वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब एक्सपोर्ट करने के बाद में आपके सामने कुछ प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, कुछ ऐसा कई टाइप से प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर लोडिंग दिखा रहा है। लोडिंग होने के बाद में एक नया पेज फिर से ऑन होगा और आपका अपने आप से वीडियो जो होगा आपके गैलरी में सेव होने लगेगा। वीडियो क्वालिटी सिर्फ 540 दिखाई दे रही है क्योंकि मेरा जो मोबाइल है बहुत कम सपोर्ट करता है। आप देख सकते हैं कि 12% सेव हुआ, 13% हो गया। ऐसे ऐसे धीरे धीरे टाइम लगेगा। फ़ोन को बंद करके रख दीजिए, उतने टाइम ना तो किसी का फ़ोन उठाइए ना तो कोई फ़ोन चलाइए, ठीक है। और जब तक पूरा सौ ना हो जाए तब तक इसको ना खोलिएगा और अपने आप गैलरी में सेव हो जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना ताकि इसी टाइप की वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे।